हेलो my dear students, एक बार फिर से आपका स्वागत है। और आज जो आपके लिए स्टोरी लेकर आया हूँ that is very interesting story, क्योंकि ये आप जैसे ही एक छोटे से बच्चे की स्टोरी, इनफैक्ट छोटी सी बच्ची की स्टोरी है जिसका नाम है वलियामई। क्योंकि इस चैप्टर का नाम क्या है, MADAM RIDES THE BUS। अब MADAM RIDES THE BUS, यहाँ पर मैडम कोई बहुत बड़ी लेडी नहीं है, एक्चुअल में जस्ट उस लड़की की एज है एट ईयर्स और उसका नाम है वलियामाई, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं वली। और उसकी जो एक विश थी वो यही थी कि मैं इस एक बस में ट्रैवल करूँ जो कि मेरे घर के आगे से निकलती है, हर घंटे में एक बस जाती है गांव से शहर, शहर से गांव। और उसकी विश यही थी कि मुझे एक बार ट्रैवल करके देखना है कि आ-, आखिर ऐसा क्या होता है, क्योंकि जब भी उसकी कुछ फ्रेंड्स कभी सिटी में जाती थी उसी बस में बैठ के, तो वो कुछ बातें करती थी जो इसको अच्छा नहीं लगता था और ये प्राउड प्राउड वर्ड कह के उनको जो है बोलती थी कि नहीं तुम झूठ बोल रहे हो। मतलब इसको पता तो नहीं था प्राउड वर्ड का मीनिंग क्या होता है, but she would generally see that. और उस बस का जो फेयर है वो थर्टी पैसा था जो गांव से शहर के लिए जाती थी, शहर से गांव के लिए, और उसका जो डिस्टेंस है जस्ट सिक्स माइल्स था। और उसने जो टाइम डिसाइड किया था वो था लंच टाइम। तो अब देखते हैं कहानी में फ्रॉम द वेरी बिगनिंग क्या बताया गया है। तो यहाँ देखिए, अगर इन द वेरी बिगनिंग ये बोला गया कि एक लड़की थी जिसका नाम था वलियामई और उसको शॉर्ट में वली बोलते हैं, और एट ईयर की उसकी जस्ट एज है। उसका फेवरेट पास टाइम क्या है, अपने घर के बाहर खड़े हो जाना, क्योंकि उसके जो एज के कोई बच्चे तो थे नहीं, तो घर के बाहर खड़ी हो जाती थी और वहाँ आने जाने वालों को देखा करती थी। और यही उसको सबसे अच्छा जो है पल लगता था, when she would look into the streets, और गली में होने वाली हर एक्टिविटी को देखना उसे बहुत अच्छा लगता था। और सबसे बड़ी बात क्या है, बहुत सारे उसने अनयूजुअल एक्सपीरियंसेस भी यहाँ पर खड़े खड़े कर लिए थे। जैसे सबसे बड़ी बात क्या है जो वो है बस ट्रैवल करती थी, उसको देखा करती थी। मोस्ट फैसिनेटिंग थिंग थी उसके लिए। फैसिनेटिंग क्या होता है, बड़ी अट्रैक्टिंग थिंग। और ये वो बस थी जो उसके गांव से लेकर, मतलब ये कहें कि शहर तक जाना और सिर्फ सिक्स माइल का डिस्टेंस। तो उसको तो लगता था कि हाँ क्यों ना एक दिन ऐसा हो, काश मैं इसके लिए अपने आप को तैयार कर सकूं। तैयार मेंटली और फिजिकली तो है ये, साथ में फाइनेंशियली भी है, पैसा भी तो चाहिए इसके लिए। तो तीस पैसे डायरेक्ट पेरेंट्स से कैसे मांगेगी, क्योंकि कौन से पेरेंट्स ऐसे होंगे जो अपने बच्चे को बोलेंगे कि तू ठीक है घूम आओ शहर जाके, ऐसा तो नहीं हो सकता। अब यही वो बात थी जिसकी वजह से उसके अंदर एक क्यूरियोसिटी बढ़ती जा रही थी, क्योंकि काफ़ी क्यूरियस थी वो कुछ चीज़ों को लेकर। और जैसे ही उसने देखा डे आफ्टर डे वो बस को देखती गई, तो उसके मन में यही बात थी कि हाँ आज तो मुझे ऐसा कुछ ना कुछ बस अब करना ही है। इसके लिए उसने प्रेपरेशन अपनी तैयार कर दी।
Valli would stare wistfully at the people. Actually जो लोग बस से उतरते, बस में चढ़ जाते, उनको बड़ा ध्यान से देखती कि कितना अच्छा इनको लगता होगा ना, कितना मज़ा आता होगा ना इनको कि ये बस में बैठ जाते हैं, लेकिन मुझे कभी ऐसा मौका नहीं मिला अभी तक। तो कभी ऐसा मौका मिलेगा तो हंड्रेड परसेंट मैं उसका जो है फ़ायदा उठाऊंगी। और ये उसके विश को और भी ज़्यादा बढ़ा देते हैं, उसके सपनों को, उसकी होप्स को। अगर उसकी कोई फ्रेंड, जैसा कि मैंने ऑलरेडी आपको बोला है कि उसकी फ्रेंड जो है इस बस में बैठ जाती थी और फिर वो अपना एक्सपीरियंस बताने की कोशिश करती कि देखो हमने शहर में क्या कुछ देखा, तो ये जेलस हो जाती थी उस बात को सुनकर और बोलती थी इंग्लिश के अंदर प्राउड प्राउड। ना ही इसको ना ही इसकी फ्रेंड को पता था कि इस वर्ड का मीनिंग क्या है, लेकिन एक डिसअप्रूवल वाला एक सेंस थी कि नहीं नहीं मुझे तुम्हारी बात नहीं सुननी है लाइक। अब देखते हैं कि how did Valli get many details about the bus. ये भी बहुत इंटरेस्टिंग बात है। उसने जो है बस में चढ़ने से पहले, ऐसा नहीं है कि उसने अपना होमवर्क नहीं किया, उसने अपना होमवर्क बहुत अच्छे से किया। और वो होमवर्क क्या था कि बस की पूरी डिटेल लेनी। अब किससे पूछती थी? जो भी बस से उतरता, अंकल आंटी सबसे पूछती, अच्छा तुम गए थे, तुमने क्या देखा था, कितना दूर है, क्या करना पड़ेगा, कितना जाना, लाइक एवरी डिटेल। तो over many days and months Valli जो है इन सब बातों को ध्यान से सुनती रही। कन्वर्सेशन जो भी उसके नेबर्स करते या लोग जो अक्सर उस बस में जाया करते थे, एंड कुछ क्वेश्चन वो जानबूझ के भी पूछ लेती थी, जैसा मैं ऑलरेडी आपको बता ही रहा हूँ, ताकि उसको सारी डिटेल मिल सके। और आपको बताया मैंने कि इसका जो डिस्टेंस है हार्डली सिक्स माइल था, और पैसे कितने थे, जो किराया था एक साइड का वो सिर्फ थर्टी पैसा था। और ये उस लड़की के लिए काफ़ी बड़ी रकम थी, मतलब एक छोटे बच्चे के लिए। तो इसलिए उसको क्या करना पड़ा, अपने दिल के ऊपर बहुत बड़ा पत्थर रखना पड़ा, यानी अपनी जो पॉकेट मनी उसको मिलती थी वो वन बाय वन उन पॉकेट मनी को जोड़ती रहती है। अपनी जो सबसे बड़ी बात क्या है, जब उसने बस में एंट्री की तो उसको ये था कि हाँ मुझे इसके लिए सबसे बेस्ट है ये वाला टाइम चूज़ करूँ, लंच टाइम। और ऐसा क्यों उसने सोचा? क्योंकि ये वो टाइम था जब उसकी मदर आराम से खाना खुना तैयार करके रेस्ट करने के लिए चली जाती थी कि ये वो टाइम है जब मैं अपना काम करके जो है आ जाऊंगी वापस। तो 45 मिनट का डिस्टेंस था गांव से शहर तक का। तो शहर पहुंचने के बाद आ, वो अपनी सीट पे जैसे उसने बस पकड़ ली तो उसको लगा कि क्यों ना मैं बैठ ही जाऊं अपनी सीट पे। लेकिन फिर उसको एक, एक बात और भी मन में आती है, और वो क्या थी कि मैं जो है हर एक चीज़ को देखूंगी बड़े आराम से। ये कौन सा टाइम है, स्प्रिंग डे, ये इसमें बता रखा है कि स्प्रिंग डे का टाइम है। तो उसको जो है ना यही वो डिसाइड करना था कि ये राइट टाइम है, अब मैं चल पड़ती हूँ। तो उसने बस जैसे ही आ, मतलब ऐसे नहीं कि डायरेक्टली जाके बस में बैठ गई, एकदम से उसने आवाज़ दी स्टॉप स्टॉप स्टॉप। तो कंडक्टर जो बस में होता है, जैसे एक तो ड्राइवर होता है, एक कंडक्टर होता है, वो इसकी तरफ से ऑल ऑफ ए सडन देखता है कि कहता है और भी है कोई? नहीं नहीं और कोई नहीं, मैं अकेली हूँ। तो वो बस में बैठ जाती है। तो बस में उस टाइम सबसे बड़ी बात क्या है कि सेवन और एट पैसेंजर्स ही बैठे हुए थे, कोई ज़्यादा पैसेंजर्स नहीं थे, क्योंकि ये दोपहर का टाइम होता है, तो दोपहर के टाइम में जो ज़्यादा लोग ट्रैवल नहीं करते वो मॉर्निंग में या इवनिंग में करते हैं। और जैसे ही इसने सीट ली तो सीट लेने के बाद ये बहुत एक्साइटेड हो गई और कंडक्टर ने मजाक मजाक में बोल दिया कि तुम तो छोटी बच्ची, बट कहते हैं नहीं मैं, वो कहती मैं बच्ची कैसे हूँ, मैं तो देखो पैसा तुम्हें दे रही हूँ टिकट का, तो मैं बच्ची नहीं हूँ। कहते चलो ठीक है तुम तो मैडम हो, इसलिए यहाँ पर टाइटल क्या दिया गया है, MADAM RIDES THE BUS। मैंने आपको बताया कि मैडम एक्चुअल में नहीं है, बट इसको उसने जब बोला कि मैं बच्ची नहीं हूँ तो कहते चलो ठीक है मैं तो मैडम बोल देता हूँ। तो अब जो है यहाँ पर थोड़ा सा उसका एक्साइटमेंट का लेवल बढ़ जाता है, क्योंकि बस में क्या होता है, जैसे गांव से शहर वाली बस में ना कुछ कर्टन्स भी लगे होते हैं, विंडोज़ कवर होती हैं, तो इसको कुछ दिख नहीं रहा था नीचे वाली विंडो में, तो इसको लगा कि मैं ऊपर चढ़ के जो है देखती हूँ कि एक्चुअल में बाहर का क्या व्यू मुझे नज़र आता है। तो now she starting looking outside the windows. जैसे ये देख रही है तो कंडक्टर भी इसको कह रहा है भाई ये बेटे, मतलब बेटे तो नहीं बोला इसको, बोला कि मैडम आप जो है बैठ जाओ नीचे, आप गिर जाओगे, क्योंकि बस में एकदम से जब ब्रेक लगती है तो ब्रेक लगने के बाद चोट लगने का चांस भी होता है। और इसको जब उसने बोला तो ये उस टाइम तो बैठना नहीं चाहती, लेकिन फिर इसको थोड़ा सा समझ में आया। अब यहाँ पर एक और बात भी आपको बताना चाहूँगा कि जब बसल, बस के अंदर जो है ना एक विसल बजानी पड़ती है कंडक्टर को। देखो कंडक्टर बार बार नहीं बोलेगा कि बस चला दो, बस रोक दो, नहीं, वो क्या करता है, विसलिंग करता है। अगर आपने एक बार विस, विसल की है तो रोकनी पड़ेगी, दो बार की है तो चला दो आप। तो अब यहाँ ये बताना पड़ेगा कि बस कैसी दिखती है, ये थोड़ी सी डिस्क्रिप्शन है इसमें, मैं आपको बता देता हूँ। नई बस है और ग्लीमिंग वाइट और ग्रीन स्ट्राइप्स है अलॉन्ग विद थोड़ा सा जो इसका पेंट है बाहर की उसकी डिस्क्रिप्शन गिवन है, और कुछ स्टोन लाइक सिल्वर के बार्स बने हुए हैं। डायरेक्टली अगर देखें वली के सामने अबव the windshield, वहाँ पे एक ब्यूटीफुल क्लॉक भी है, बस के अंदर एक क्लॉक भी लगी हुई है, और सीट्स काफ़ी सॉफ्ट हैं और लग्जूरियस हैं, बहुत बढ़िया हैं। और वली जो है सब कुछ अपनी आंखों से, डेवर का मतलब ऐसे तो ईट खाना होता है, बट यहाँ है कि हर चीज़ को एंजॉय करना चाहती है। अब नेक्स्ट इसमें मैंने क्वेश्चन की फ्रेम में पूछा है what did Valli notice outside the bus. अब हमें ये बताना है कि वली ने बाहर क्या कुछ चीज़ें देखी, तो ये भी एक लंबी लिस्ट है जो उसने नोट किया है। जैसे उसने, मैंने आपको बताया कि उसकी सीट जो है थोड़ी सी वो थी, तो उसने बाहर जब देखना स्टार्ट किया खड़े होने के बाद, तो उसने कुछ एक चीज़ें नोट की हैं। जैसे पहला क्या है, ऑन वन साइड वहाँ पे एक कनाल है छोटी सी, जैसे पा, पानी का जाने का सोर्स है। वहाँ palm trees, grassland, distant mountain और ब्लू एंड ब्लू स्काई, दूर तक स्काई नज़र आ रहा है। दूसरी साइड देखें एक डीप डिच है, गड्ढा टाइप का बना हुआ है, और फिर acres and acres of green field हैं, green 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 as far as जहाँ तक आपकी आईज देख सकती हैं। तो ये क्या है, बहुत वंडरफुल था वली के लिए, वली के लिए बहुत एक्साइटिंग था। एक्चुअली क्या है, मैं टेक्स्ट बुक की हेल्प से आपको ये स्टोरी बता रहा हूँ, तो ईच एंड एवरी वर्ड मेरी कोशिश है कि आपको कवर अप कर सकूँ। और इधर sitting down she look to see who had spoken. वो इसका रीज़न क्या है कि एकदम से उसको आवाज़ सुनाई देती है। एक्चुअल में क्या था, वो सिर्फ सिर्फ कंडक्टर की उसकी वजह से था। कंडक्टर ने उसको थोड़ा सा बोला कि भाई तुम बैठ जाओ, मैडम आप बैठ जाओ। तो वो जो है सुनना नहीं चाहती थी, वो अपना एंजॉय करना चाहती थी। तो यहाँ पर एक और उसने देखा, वो क्या था, एक वुमेन जो है, वुमेन ओल्ड एक एल्डरली वुमेन जो है वहाँ पर आती है। अब उसने तो कंडक्टर से बोल दिया भाई पैसे भी मैंने दिए हैं तो टिकट तो दे दे भाई मेरी, तो टिकट भी उससे ले ली। और उसने विमेन को जब देखा तो वो बीटल जो होता है, जैसे पान चबा रही है तो उसकी जो स्लीवा है यहाँ पर थोड़ी सी आई हुई है लिप्स के ऊपर, उसको अच्छा नहीं लग रहा उसको देख के, लेकिन उसके जो ईयर लॉब्स हैं वो भी काफ़ी लटके पड़े हैं, क्योंकि बड़े बड़े कानों में जब कुछ आप डालते हैं ईयर रिंग्स वगैरह तो वो डिपेंड करता है कि उनका वेट कितना है। तो वो जब वली को कहती है बैठने के लिए, तो वली उससे जो है ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं है। वो उससे ये पूछती है कि तुम अकेली घूम आई हो, तो वो कहती है मैं छोटी बच्ची नहीं हूँ तो मैं घूम सकती हूँ, मैंने टिकट भी ली है। तो तब कंडक्टर और वो जो ओल्ड एल्डरली वुमेन है वो दोनों एक दूसरे को देख के हंस पड़ते हैं कि हाँ चलो क्या, उन्होंने तो खैर क्या करना है इस बात को लेकर। तो इसके अलावा जो उसने नोट किया वो बड़ा ही सरप्राइज करने वाला था। यानी वली की जो अब प्रॉब्लम्स की बात करें तो उसमें एक तो मैंने आपको बताया दो बातें थी। अब ये थोड़ा सा फ्लैशबैक में सोचती है कि मैंने पैसा जो है कैसे इकट्ठा किया, तो पहली प्रॉब्लम थी पैसा इकट्ठा करना, वो उसने कर लिया था। अब वो भी क्या है, टोटल सिक्सटी पैसा उसको करना था क्योंकि आने और जाने दोनों फेयर था। और दूसरी उसकी प्रॉब्लम थी वो घर से किस वक्त निकले, तो वो भी उसने जो है टाइम डिसाइड कर लिया था अपनी मदर के सोने का। ये एक्चुअल में थोड़ा सा बाद में बता रखा है। अब यहाँ पर एक यंग काउ को उसने देखा, ये उसने एक्साइटिंग जो है काफ़ी चीज़ देखी। यंग काउ जो उसकी टेल काफ़ी हाई है एयर में और काफ़ी फास्ट भागे जा रही है, in the middle of the road है, in front of the bus है, बस के सामने है। बस थोड़ा सा धीरे हो जाती है उसको ताकि गायें उसको रास्ता दे और वो आगे निकल सके। और ड्राइवर जो है वो बार बार अपना हॉर्न बजा रहा है कि गस गायें जो है वो अपना रास्ता चेंज करे। और जितना जितना जो है ड्राइवर हॉर्न कर रहा है तो गायें डर भी रही है, तो वली और भी ज़्यादा ज़ोर से हंस रही है। तो फिर कंडक्टर बोल देते हैं मैडम कुछ हंसी आप कल के लिए भी बचा लो।
तो इसके बाद जैसे ही थोड़ा सा रास्ता मिलता है बस आगे की तरफ निकल जाती, फिर आगे रेल रोड क्रॉसिंग का टाइम आता है, वहाँ पर बहुत सारी ट्रेन्स वगैरह नज़र आती हैं और जब बस वहाँ से निकलती है जो रेलवे स्टेशन के पास से, तो ऑफ कोर्स एक फीलिंग ऐसी आती है, नॉइज़ भी एक्स्ट्रा अलग टाइप का ही होता है। तो यहाँ पर सबसे बड़ी बात और क्या थी जो उसने नोट की, वो ये था कि बस थोड़ी देर में वहाँ पहुँच जाती है, लेकिन सारे पैसेंजर्स उतर जाते हैं, कुछ और पैसेंजर्स भी जब आते हैं तो वली बैठ भी गई थी, लेकिन जब अब यहाँ पे एक सिटी में पहुँचने के बाद सारी बस खाली हो गई, वो नहीं उतरती बिल्कुल भी। तो कंडक्टर एक्चुअली इसको ये कहना चाहता है कि मैडम आप उतर जाओ, कुछ देख लो सिटी में अगर आपने देखना है। कहते नहीं मुझे उतरना नहीं है, मेरा काम सिर्फ यही था कि मैं यहाँ आई थी घूमने के लिए और इसी बस में मुझे वापस आना है एज it is. कहते चलो कुछ खाना पीना है, कहते नहीं नहीं मेरे पास तो पैसे इतने हैं कि मैं बस वापसी की टिकट आप आपसे ले सकती हूँ। वो कहते चलो मैं कुछ पिला देता हूँ, कोल्ड ड्रिंक वगैरह मैं ले आता हूँ। नहीं नहीं बिल्कुल मुझे कुछ नहीं चाहिए। तो उसने ही बोला कि मैं आपको पैसे देती हूँ, मुझे टिकट दे दो। तो इस तरह जो है उसने टिकट ली और वो उठी नहीं, अब वो बैठी रहती है। अब जैसी बस वहाँ से चलती है तो उसको थोड़ा सा आगे आने के बाद वो काऊ जो है वहाँ पर मरी हुई मिलती है। ऐसा लगता है कि कोई स्पीडिंग व्हीकल आया होगा, उसने टक्कर मार दी होगी, जिसकी वजह से उस काऊ की डेथ हो गई। और अब वली की सारी एक्साइटमेंट सैडनेस में चेंज हो जाती है। बहुत एक्साइटेड थी पहले कि मैं बहुत कुछ देखा, एंजॉय किया, बट अब काऊ को मरे हुए देख के उसको थोड़ा सा फील हो रहा है। अब चलते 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 फाइनली क्या होता है, जैसे वही पहले वाला रूटीन था, कुछ पैसेंजर्स उतर रहे हैं फिर कुछ चढ़ रहे हैं लाइक, तो अब टाइम आ जाता है इसके घर के पास आने का। तो कंडक्टर ने बोला कि चलो मैडम कभी दोबारा भी जो है हमारी बस में आना, सवारी करना, फिर से घूमाना शहर की तरफ। अब ये जैसे ही घर पहुंचती है तो इसकी मदर जो है एक आंट से बात कर रही है इसकी, जैसे नेबरहुड में होती हैं लेडीज़ आ जाती हैं बात करने के लिए, और बड़े कैजुअल वे से उसने इससे पूछ लिया वली से कि तुम कहाँ थी। तो इसने भी बड़े कैजुअल वे से इग्नोर कर दिया। अगर बड़ा सीरियसली पूछती तो शायद इसको लगता कि मुझे जवाब देना है, बट इसमें इसने कुछ जवाब ऐसे दिया नहीं, बल्कि उनकी बात के बीच में इसने कुछ इंटरवीन कर दिया। कुछ वो जैसे डिस्कशन कर रहे थे तो ये भी बोल दी थी अच्छा ऐसा क्या। वो कहते देखो बच्चे आजकल कितने बड़े हो गए हैं कि हम बड़ों की बातों में इंटरवीन करने लग गए हैं। तो इसका मतलब क्या है कि बात वहाँ पे टल गई, किसी को कुछ पता ही नहीं चला कि वली जो है वो चुपचाप जो है घूम आई है और वो एक्चुअल में इस पल को याद कर रही है। और ये जो स्टोरी है वो क्या थी, ये स्टोरी थी तमिल, जैसे ट्रांसलेट की गई है वहाँ से by S K Sundaram, illustrated by R K Laxman. तो एक तमिल लैंग्वेज में से इसको कॉपी किया गया। तो अब देखिए आपने इस स्टोरी में से क्या सीखा होगा। सिंपल सी बात है, अगर देखिए तो यही है कि चिल्ड्रन के अंदर कितनी क्यूरियोसिटी होती है कुछ चीज़ों की जानने की, वो हमने सीखा हुआ। और मे बी कुछ सपने होते हैं जिनका कोई एंड नहीं है और सपने पूरे करने के लिए आपको कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। देखो जैसे उसने अपनी पॉकेट मनी को सेव किया कुछ राउंड अबाउट से जिसको वो एंजॉय कर सकती थी, बस उन्होंने ऐसा नहीं किया। तो ये तो थी चैप्टर की explanation, but this is not the end.
इसी चैप्टर के कंप्लीट क्वेश्चंस की एक वीडियो आपको मैं बहुत जल्द देने वाला हूँ, तो वो भी मे बी टुमारो और डे आफ्टर टुमारो आपको वीडियो मिल जाएगी। तो देखते रहिएगा Taran Sir Classes, और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा। So thank you very much and have very nice day.